Friends, welcome back to Jazzy's kitchen. आज हम बनाने वाले हैं खट्टी मीठी आम की लौंजी। तो आम की लौंजी कह लीजिए, चटनी कह लीजिए, जो भी है, बट वो बहुत ही टेस्टी लगती है। और आजकल तो सीज़न है आम का, आम की यानी अम्बिया की, कच्चे आम, सॉरी कच्चे आम की खट्टी मीठी लौंजी बनाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो चलिए गाइज, हम आ चुके हैं अपनी किचन में और आज हम बनाने वाले हैं आम की लौंजी। और आम की लौंजी बनाने के लिए हमने यहाँ ली हैं चार अम्बिया यानी कच्चे आम। हमें इन्हें छील लेना है, इन्हें पील कर लेना है, इनके छिलके को हमें अलग कर देना है। तो हम बड़े ही आराम से इसके सारे चारों आमों के छिलके को हम उतार लेंगे और इन्हें हम अच्छे से पील कर लेंगे। बस इसी तरह से आपको किसी भी पीलर्स की हेल्प से या नॉर्मल नाइफ़ की हेल्प से आप इन सभी आमों को पील कर लीजिए, यानी इनके छिलके हटा दीजिए। तो देखिए हमने सभी आमों को पील कर लिया है, जितने भी हमारे कच्चे आम थे इनको हमने पील कर लिया है। अब इनके कट करके इनके अंदर की जो गिटक है ना, इसको हम निकाल के अलग कर देंगे। हमें सभी आमों की गिटक निकाल के अलग कर देनी है। तो चलिए देखिए हमने सभी आमों की गिटक निकाल ली है। अब हमें इसे कट करना है, हमें इसे रफली कट करना है। आप अपने हिसाब की शेप दे सकते हैं, अपने मनपसंद की शेप दे सकते हैं। हम इन्हें लंबे पतले स्लाइसेस में कट कर रहे हैं। आप चाहें तो इसे इस तरह से भी कट कर सकते हैं। ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसको कैसा कट करना चाहते हैं। बट मेरी एक सलाह यही रहेगी कि आप इसको बहुत बारीक कट ना करें, क्योंकि जब आम की लौंजी में छोटे-छोटे पीसेस आते हैं ना खाने के लिए, तो उसका अलग ही स्वाद आता है। तो बस थोड़े से बड़े-बड़े पीसेस करिए, शेप जो मर्जी दीजिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता शेप से। बस हमें इसी तरह अपने सारे आमों को कट कर लेना है। तो चलिए हमने अपने सभी आम अच्छे से कट कर लिए हैं और अब हम इन्हें पकाना शुरू करते हैं। तो चलिए हमें इसे पकाने के लिए क्या करना है देखते हैं। तो बस हमें इसे पकाने के लिए लेना है एक पैन, और पैन को हमने रख दिया है फ्लेम पर। अब पैन में हम डालेंगे टू टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल। मैंने यहाँ रिफाइंड ऑयल यूज़ किया है, आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। बस वो ऑयल यूज़ कीजिएगा जिसकी बहुत हार्श स्मेल ना हो, लाइक मस्टर्ड ऑयल मत यूज़ कीजिएगा। आप यहाँ ऑलिव ऑयल यूज़ कर सकते हैं, आप यहाँ सोयाबीन ऑयल यूज़ कर सकते हैं, आप यहाँ सनफ्लावर ऑयल यूज़ कर सकते हैं, any oil you can choose. ये तेल हो गया है गर्म और अब हमें इसमें डालना है एक बड़ी चम्मच मेथी दाना, फ्रंगरिक सीड्स, जो भी आप इसे कहते हैं, हम यहाँ मेथी दाना कहते हैं। तो मेथी दाना डालना है, एक छोटा चम्मच डालना है जीरा, क्यूमिन सीड्स, और इसके साथ ही साथ हम यहाँ पे डालेंगे एक छोटा चम्मच राई, यानी जो छोटी वाली सरसों आती है ना, बिल्कुल महीन वाली राई, वो हम डालेंगे एक छोटा चम्मच इसमें। और इसके साथ ही साथ इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच कलौंजी, जिसे मंगरौली सीड्स भी बोलते हैं। ये सभी चीज़ें हम इसमें डालेंगे। और यहाँ हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच हरी वाली सौंफ, यानी जो बारीक वाली सौंफ आती है ना खाने के लिए जो हम यूज़ करते हैं, वो वाली सौंफ हम इसमें डालेंगे। तो इसको उन सभी मसालों को जो हमारे स्पाइसेस हमने इसमें खड़े होल स्पाइसेस डाले हैं, इनको हम अच्छे से सौते कर लेंगे, यानी भून लेंगे ऑयल में। और फ्लेम को हम लो टू मीडियम रखेंगे और इसकी बहुत ही अच्छी सी खुशबू, बहुत अच्छा अरोमा आने लगता है जब ये भुनते हैं तो। अब इसके साथ ही साथ हमें इसमें डालने हैं अपने कटे हुए आम, जो हमने कच्चे आम काट के रखे थे, अम्बिया, वो सभी हमें इसमें ट्रांसफ़र कर देनी है और उसके बाद हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। इन मसालों में अम्बिया को हमें बहुत अच्छे से भून लेना है। तो चलिए हम इसे अच्छे से सौते करते हैं। बस फ्लेम को हाई टू लो रखेंगे, हाई टू मीडियम रखेंगे। बस बहुत ज़्यादा लो नहीं, बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं। तो हम इसे अच्छे से भून लेंगे अम्बिया को इसमें एक से दो मिनट के लिए, बहुत ज़्यादा देर तक के लिए नहीं भूनना है। अब हम इसमें डालते हैं अपने ड्राई इंग्रेडिएंट्स। तो हम इसमें डाल रहे हैं एक छोटा चम्मच नमक। आप अपने हिसाब से, अपने स्वाद के अनुसार नमक ले सकते हैं। इसके साथ ही साथ हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच काश्मीरी मिर्च का पाउडर, काश्मीरी मिर्च पाउडर, जिससे इसका कलर भी बहुत अच्छा आएगा और इसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा आएगा। और बहुत हल्का सा तीखापन जो आता है ना, वो इसमें बहुत अच्छा लगता है। तो बस इसके साथ ही साथ हमें इसमें डालना है एक छोटा चम्मच, सॉरी आधा छोटा चम्मच हींग। जो कि हींग होती है ना, उसका, उसकी खुशबू, उसका फ्लेवर, उसका टेक्सचर बहुत ही अच्छा आता है इसमें। तो इन सभी चीज़ों को डाल के हमें इसे कर लेना है बहुत ही अच्छे से मिक्स। अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो पानी हमें डालना है इसमें एक से डेढ़ कप पानी आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से ले सकते हैं। इसमें हमें इन जो हमारी अम्बिया है ना, इसे हमें बस गला लेना है हल्का सा। तो मीडियम टू हाई फ्लेम पर पानी डालकर इसको मीडियम टू हाई फ्लेम पर हमें इसे लिड लगाकर पकने के लिए रख देना है एक से दो मिनट के लिए। बहुत ज़्यादा टाइम इसमें नहीं लगता है क्योंकि ये अम्बिया बहुत ज़्यादा पकी हुई नहीं होती है। तो चलिए एक से दो मिनट हो चुके हैं, हम देखते हैं हमारी अम्बिया का क्या हाल है। ऑलरेडी यहाँ दो मिनट तक हमें इसे पकाया है और आप देख सकते हैं कि ये बहुत ही अच्छे से गल चुकी है, बल्कि बहुत ज़्यादा ही गल चुकी है। थोड़ी और भी कच्ची रहेगी ना, थोड़े से और एक होगी तो भी ये और अच्छी लगेगी। तो मेरी ज़्यादा ही गल गई थोड़ी, आप थोड़ी और ही कम गलाएँ। तो बस हमारी आम की लौंजी लगभग तैयार है। अब हम इसमें डालेंगे, हमने जो आम लिए थे वो हमारे दो सॉरी, चार सौ ग्राम थे और हमने यहाँ गुड़ लिया है। तो ये गुड़ हमारा जो है ये दो सौ ग्राम गुड़ है। तो आम की क्वांटिटी 400 ग्राम थी, जितनी आम की क्वांटिटी होगी उसका आधा हमें गुड़ लेना है। तो हमने यहाँ 200 ग्राम गुड़ लिया है, वो हमने इसमें डाल दिया है और हम इसे अच्छे से करेंगे मिक्स और इसे पकाएँगे जब तक ये जो गुड़ है ना ये मेल्ट ना हो जाए।
इसको अच्छे से मेल्ट करके अच्छे से पक जाए तो हमें उतनी देर के लिए इसको पकाना है। गुड़ बहुत जल्दी गर्म हो जाता है, बहुत जल्दी मेल्ट हो जाता है। बस इसे हमने अपनी जो आम की लौंजी हम बना रहे हैं उसमें अच्छे से पकाना है। हम यहाँ ले रहे हैं ये दो बड़े चम्मच चीनी के, जिससे इसकी जो शाइन है ना, इसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है गुड़ के साथ चीनी का, और साथ ही साथ इस जो आम की लौंजी में जो शाइन आएगी ना, वो बहुत ही बढ़िया लगती है जब हम इसको देखते हैं तो। वो आँखों को भी बहुत अच्छी लगती है और इसका खाने में भी इसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा देती है। तो बस गुड़ हमारा मेल्ट हो चुका है। अब इसके साथ ही साथ हमें इसमें कुछ स्पाइसेस और ऐड करने हैं। तो देखिए हमारा गुड़ बहुत अच्छे से मेल्ट हो गया है, बहुत अच्छे से पक गया है। अब हम इसमें डालेंगे अपने बचे हुए हमारे कुछ इंग्रेडिएंट्स। तो चलिए देखते हैं अब हमें इसमें क्या डालना है। अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच काला नमक, साथ ही साथ हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच चाट मसाला पाउडर और आधा छोटा चम्मच हम इसमें डालेंगे गरम मसाला पाउडर। बस इन यही है हमारे सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स जो कि हमने लास्ट तक बचा के रखे थे। बस इन्हें अच्छे से कर देना है मिक्स और एक बॉयल आने देना है इसे। वो हमारी आम की लौंजी बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। चलिए हम इसे सर्व करते हैं अपने बाउल में और इसे ठंडा करके खाएंगे। तो चलिए हम इसे सर्व करते हैं। हमारी आम की लौंजी बिल्कुल रेडी है। अब आप इसको जैसे मर्जी खाइए, पराठे के साथ खाइए, रोटी के साथ खाइए, चटनी के तरीके खाइए या फिर किसी भी तरीके से खाइए, बस खाइए, बनाइए और इन्जॉय करिए। बट ज़रूर बनाइएगा, ज़रूर खाइएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि ये आपको कैसी लगी।